हेलो दोस्तों, राधे राधे, कैसे हैं आप? आई होप अच्छे ही होंगे। तो आज हम आपको बनाकर दिखाएँगे सूजी से एक चॉकलेटी मिठाई, जो देखने में तो सुंदर है ही, लेकिन खाने में और भी टेस्टी है। तो अब त्यौहार तो आने वाले हैं तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। हम सबसे पहले पैन गरम करने के लिए रख देंगे, उसके बाद इसमें एक कप सूजी डाल देंगे और ये सूजी को अच्छे से भून लेना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये देखिए सूजी का कच्चापन अब निकल गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा कप चीनी। इसको अच्छे से मिला लेंगे और अब इसमें एक कटोरी पानी डाल देंगे। और एक कप दूध। अब इसको डालकर हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, और इसको पकने देंगे मिलाते हुए। तो ये देखिए सूजी का कच्चापन अब निकल गया है। तो ये देखिए ये सूजी अब अच्छे से पक गया है। हमको इतना ही पकाना है इसको। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम पैन में ये चीज़ डाल देंगे और अब जो हलवा बना के रखे थे हम, उसको भी इसमें थोड़ा सा डाल लेंगे और इस तरह से इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको अच्छे से मिला लेना है। और अब हम लेंगे 2 चम्मच चॉकलेट पाउडर। इसको अब हम दूध से घोल लेंगे। दूध गरम लेना है और इसको अच्छे से घोल के अब इसमें मिला देंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिला लेना है। अब हम इसमें 2-3 चम्मच दूध पाउडर मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और इसको अच्छे से मिला लेना है।
तो ये देखिए अब ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसको हाथों से, देखो इतना बड़ा लेके इस तरह से हाथों से प्रेस करके इसको बड़ा कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये देखिए इसको हम हाथ से इतना बड़ा बना लिए हैं। अब इसको एक प्लेट में रख कर थोड़ा सा और फैला लेंगे इस तरह से। और ये चॉकलेट वाला जो बनाए थे इसको भी हम थोड़ा सा हाथ से रोल बना लेंगे इसका। अब हम इसको इस तरह से रख कर ये देखिए रोल बना लेंगे इस तरह से धीरे धीरे फोल्ड करके। ये देखिए आराम से। मैं भूल गई थी आपको बताना, प्लेट में थोड़ा घी लगा लेना है वरना ये चिपक जाएंगे इसमें। तो देखिए इस तरह से हमको बना लेना है रोल। अब हम इसको तो ये देखिए हमने ये पानी गरम करने के लिए रख दिया था। इसके ऊपर बर्तन में, जाली वाले बर्तन में हमने तेल लगा के रख दिया है और ये गरम भी हो चुका है। अब हमने जो रोल बनाया था इसको इसके ऊपर रख देंगे। ये देखिए इस तरह से। और इसको ढक कर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। अब इसे पकते हुए दो तीन मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए अब ये बनकर तैयार है। अब ये ठंडा हो चुका है तो अब हम इसको काट लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए दोस्तों इस तरह से इसको काट लेना है। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है ये। तो ये देखिए दोस्तों हमारा मिठाई बनकर बिल्कुल तैयार है। लग रहा है ना एकदम टेस्टी और खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और हमारा वीडियो यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। राधे राधे।